An acidic buffer is obtained on mixing. Now guys, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। अब देखिए, मैंने बफर सॉल्यूशन पे पिछले पार्ट में इसके बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन दिया आपको, इसमें भी हल्का सा दे दूँगा मैं, लेकिन आई वुड सजेस्ट उसको भी आप प्रॉपर देखें, उसमें एक दो क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। देखिए गाइस, बफर सॉल्यूशन बनाने के काफी, अ, री-, अ, तरीके हो सकते हैं बेसिकली। पहले भी इसकी थोड़ी सी ये देख लेते हैं कि बनता कैसे, उसके बाद उसको प्रॉपर तरीके से और समझेंगे। देखिए गाइस, बफर सॉल्यूशन का पहला एक तरीका हो सकता है जिसमें वीक एसिड है और इस वीक एसिड का कोई सॉल्ट है विद स्ट्रॉन्ग बेस। समझ में आया? मतलब जैसे weak acid suppose C S three C W H मैंने ले लिया और इसमें मैं अगर ऐड कर दूँ, इसका वीक एसिड के आयन बनाना है तो इसमें प्रोटॉन निकाल दिया, तो यानी C S three C W O negative, तो ये हो गया पार्ट। अब स्ट्रॉन्ग बेस का मुझे कैटायन डालना है इसमें, जैसे सपोज एन ए ओ एच ले लिया तो ये स्ट्रॉन्ग बेस है, एल्कली है सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो इसमें क्या हो जाएगा एन ए पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। ना ओ एच नेगेटिव तो इसमें आ नहीं सकता क्योंकि यहाँ भी नेगेटिव है, तो इधर क्या है एन ए पॉजिटिव रोल दिया आपने, तो सोडियम एसिटेट, तो acid, acetic acid and sodium acetate का जो मिक्सचर है वो एक बफर सॉल्यूशन है। समझ में आपको गाइस? नाउ जब आपका बफर सॉल्यूशन में एसिड वीक है, वीक अगर एसिड है एक, तो इसको आप बोलते हो एसिडिक बफर। वीक एसिड के अकॉर्डिंग आपका बफर की जो नेचर है वो डिसाइड होगी। सिमिलरली अगर इसमें वीक बेस होता और इस बेस का सॉल्ट होता विद स्ट्रॉन्ग एसिड, समझ आपको, जैसे NH4OH है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, इसमें दो आयन है NH4 positive and OH negative, तो सपोज इसका NH4 पॉजिटिव आ गया। अब स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ आपको इसमें एक सॉल्ट बनाना है। नाउ स्ट्रॉन्ग एसिड क्या है, सपोज HCl बहुत कॉमन है, तो H ion and Cl negative, H ion तो इधर है, Cl नेगेटिव जोड़ देते हैं, तो अमोनियम क्लोराइड ये क्या हो गया, इनका और इसका मिक्सचर एक बफर सॉल्यूशन हो गया। नाउ बिकॉज यहाँ पर बेस वीक था तो इसका मतलब क्या हुआ, ये एक बेसिक बफर है। नाउ तीन और तरीके हैं जो कि डिस्कस हम कम करते हैं बफर सॉल्यूशन बनाने में, लेकिन उन पे कभी-कभी जैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, डायरेक्ट अगर देख के सोल्व करेंगे तो आपको फायदा हो जाएगा। लेकिन आपको जैसे इस क्वेश्चन में है, इसमें क्वेश्चन में भी आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो वैसे भी सोल्व कर दोगे, लेकिन फिर भी आपको मैं बता देता हूँ। कभी-कभी वन वर्ड या टू वर्ड जैसे डायरेक्ट होते हैं ना, उस टाइप के थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन उसमें पूछा जा सकता है। तीसरा जो तरीका है उसको बोलते हैं कि जो सॉल्यूशन होते हैं ऑफ एम्फोटेरिक इलेक्ट्रोलाइट्स, ठीक है, एम्फोटेरिक इलेक्ट्रोलाइट्स के जितना सॉल्यूशन होगा वो हमेशा बफर सॉल्यूशन में होगा। ना एम्फोटेरिक इलेक्ट्रोलाइट्स को आप एम्फोलाइट्स भी बोल सकते हो, तो इसको आप थ्योरेटिकल क्वेश्चन में पूछ लिया ना तो डायरेक्ट आपको कर देना कि बफर सॉल्यूशन बना है। जैसे इसका एग्जाम्पल दूं कि जैसे अमीनो एसिड्स हैं, अमीनो एसिड्स में क्या है, आपने देखा होगा कि सी डब्ल्यू ओ नेगेटिव और एन एच फोर पॉजिटिव और यहाँ पे एच और यहाँ पे एक्स, कुछ भी चेंज होता है। इस पे मैंने ट्रिक भी बनाई गई है गाइस, इसके नाम और स्ट्रक्चर याद करने की, देखिएगा जरूर। तो अब ये नेगेटिव भी और पॉजिटिव चार्ज भी, तो क्या हो गया, एम्फोलाइट, समझ में आपको। सिमिलरली जैसे प्रोटीन सॉल्यूशंस होते हैं वो भी इसी कैटेगरी में आपके आएंगे। Now fourth है गाइस, ये थोड़ा ट्रिकी है। देखिए अगर मैं सॉल्ट लूं स्ट्रॉन्ग एसिड का और सॉल्ट लूं स्ट्रॉन्ग बेस का, तो ये भी बफर सॉल्यूशन बना सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि इनकी कंसंट्रेशन क्या है और किस तरह से आप यूज कर रहे हो। ठीक है, तो ये अगर है तो डायरेक्टली आपको काटना नहीं है, एक बार रिएक्शन चेक करनी है कि इसमें मे भी बन सकता है। ओके, पांचवा है, अगर आपने स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया, अब स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का कोई सॉल्ट ले लिया, समझे, तो ये भी इस केस में बफर बना सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। जैसे सपोज स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया आपने एच एन ओ थ्री, इसमें देखिए कैच है, बताता हूँ अभी। एच एन ओ थ्री ले लिया और सपोज स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का C S three C W N A ये ले लिया, C S three C W N A तो क्या हो गया, वीक एसिड, वो C S three C W N A positive क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग बेस से आया, तो ये सॉल्ट है। अगर इन दोनों को मिक्स करते हो, प्रोवाइडेड that कि जो H N O three strong acid वो आपका लिमिटिंग रिएजेंट है, यानी क्वांटिटी में कम है, तो अब क्या हो सका, तो ये एक बफर सॉल्यूशन बन सकता है। अब देखिए वैसे भी आप देखोगे जब आप इन दोनों की रिएक्शन कराओगे, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, तो जितनी भी रिएक्शन होगी एक हद में ये लिमिटिंग रिएजेंट खत्म हो जाएगा। अब खत्म होने के बाद जो भी रिएक्शन होगी स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड के साल्ट वाली होगी, और प्रोवाइडेड और जो आपका एसिडिक बफर की रिएक्शन ही होती है। समझ में आपको गाइस, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। नाउ अब मैं देखता हूँ one by one in questions को कि क्या क्या है, क्या बन सकते हैं। ठीक है गाइस, देखिए पहला ऑप्शन है स्ट्रॉन्ग एसिड और, और NaCl, यानी जो ये स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड का सॉल्ट, तो इसमें कोई भी वीकर एसिड नहीं है, तो इसका मतलब ये बफर सॉल्यूशन नहीं बनाएगा। क्यों? देखिए HCl strong acid है और यहाँ Na positive आया NaOH से फॉर एग्जांपल, जो स्ट्रॉन्ग बेस है, और Cl negative आया HCl से जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो इसमें वीकर पोर्शन कोई है ही नहीं, तो इसे आप देख के ही माइनस कर दो कि कोई जरूरत नहीं है इसकी, कुछ नहीं बनने वाला। दूसरा है, अब देखिए स्ट्रॉन्ग एसिड और weak acid and strong base का आपका सॉल्ट जो आपको मैंने फिफ्थ ऑप्शन में बताया था, समझ में आपको? तो ये मे भी बन सकता है। अगर आप देखिए एग्जाम्पल में अगर कुछ भी वीकर का आ गया ना तो मे भी बन जाएगा, ये मानना। तो एन ए पॉजिटिव ये वीक एसिड का पार्ट है तो अब शायद बन जाए। देखिए मैंने आपको पांचवा पार्ट कहा था ना, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है तो अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट में हो गया तो बन जाएगा, तो ये वही वाला एग्जाम्पल है। देखिए इसकी रिएक्शन कैसी हो रही है, एच सी एल है मतलब C S three C W N A के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, ये और ये C S three C double O H और यहाँ पे एन ए सी एल, ये बना रहा होगा ना गाइस। ना ये तो सॉल्ट है, ये तो हो गया अलग, ये और ये रिएक्शन हो रही, इसके मोल्स कैलकुलेट कर लें। नाउ नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है, एम इंटू वी, ठीक है। तो यानी इसका क्या हो गया, zero point one into hundred millilitre, यानी ये कितना हो गया, ten millimole. Similarly C S C C W N A का कर लेते हैं, इसमें क्या हो गया, point one into two hundred M L, तो ये कितना हो गया, ट्वेंटी मिलीमोल इनिशियली, इनिशियली और ये जीरो और जीरो। अब आफ्टर जब रिएक्शन हुई होगी तो ये क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट। लिमिटिंग रिएजेंट कैसे देखते हो आप, ये मोल्स को इससे डिवाइड कर दो, समझ रहे, तो ये टेन है और ये ट्वेंटी है, तो इसका मतलब क्या हो गया, आपको लिमिटिंग रिएजेंट पता होगा ना गाइस। मेरी मोल कंसेप्ट की जो मैंने वीडियो बनाई हुई है मल्टीपल, उसमें देखिएगा आपको मैंने सब कुछ बता रखा है। अब ये मोल्स है, अगर इसको देखिए मैं आपको बताता हूँ, मोल्स में आपने निकाल ली, अगर जब आपने मोल्स निकाल लिए, मोल्स को इनके स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड कीजिए, यानी ten divided one, twenty divided by one, अब ये क्या आ रहा है टेन और ये ट्वेंटी, तो जो कम होगा वो लिमिटिंग रिएजेंट। सपोज यहाँ पे टेन के बजाय यहाँ पे फाइव होता, यहाँ वन के बजाय फाइव होता, तो ये डिवाइड बाई फाइव फोर हो जाता, तब ये लिमिटिंग रिएजेंट हो जाता। समझ में आपको गाइस? तो ऐसे कैलकुलेट करते हैं। तो अभी तो ये लिमिटिंग रिएजेंट हो गया, यानी आफ्टर जब ये पूरा एग्जॉस्ट हो जाएगा तो यानी ये जीरो हो गया, टेन माइनस टेन करके, तो ये ट्वेंटी माइनस टेन हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा प्लस टेन और ये प्लस टेन, तो यानी अब फाइनल जब ये एग्जॉस्ट हो गया पूरा तो ये टेन मिली मोल बचा, और ये क्या हुआ, ये तो सॉल्ट हो गया, अलग निकल गया, और ये C S C C W H है। अगर आप देखोगे अब सॉल्यूशन में क्या है, वीक एसिड और वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस के साथ सॉल्ट, तो ये क्या हो गया, एसिडिक बफर की तरह बिहेव कर रहा है ना, तो अब ये क्या हो गया, आपका एक बफर सॉल्यूशन बना रहा है मिक्स करने के बाद। ये जो पांचवा मैंने आपको एग्जाम्पल टॉपिक वो बताया था ना, एग्जाम्पल पांच आपको डिफरेंट तरीके बताया, उसमें फिफ्थ वाला एग्जाम्पल था। एक बार अगर आपको समझ नहीं आया, एक बार दोबारा से समझने की कोशिश कीजिएगा, आपको जरूर समझ में आएगा। तो ये आपका फिलहाल करेक्ट आंसर है।
बाकी के एग्जाम्पल्स को भी देखते हैं कि क्यों नहीं हो रहे हैं, ताकि और हमें ग्रेस्प आ जाएगी एग्ज़ाम्पल पे। ठीक है तो तीसरा एग्ज़ाम्पल है जिसमें आपने C S three C W H को मिला दिया है एन ए ओ एच के साथ। ठीक है तो ये रिएक्शन में क्या बनाएगा? C S three C double O N A और एच टू निकाल दिया, है ना? कॉमन रिएक्शन स्टार्टिंग में अब नंबर मोल्स निकाल लेता हूँ डायरेक्ट तो एम वी से निकल जाएगा मोलर इंटू इंटू वॉल्यूम तो मोलैरिटी इसकी पॉइंट वन इंटू हंड्रेड आ गई एम एल तो ये हो गया again ten ten milli moles obviously NaOH क्या हो जाएगा? यहाँ पे zero point one into hundred M L तो ये कितना हो जाएगा? Ten milli moles initially zero zero अब जब लिमिटिंग रिएजेंट इसमें कैसे निकालोगे आप? या कुछ भी जैसे, अब देखिए, ये भी टेन है टेन डिवाइड बाई वन ये भी टेन है टेन डिवाइड बाई वन तो लिमिटिंग रिएजेंट दोनों कुछ नहीं है, दोनों एक साथ खत्म हो जाएँगे जब रिएक्शन कंप्लीट होगी। यानी इधर टेन माइनस टेन होगा और इधर प्लस टेन प्लस टेन हो जाएगा। तो फाइनली जब ये ज़ीरो होगा, ये ज़ीरो होगा तो जो आपका फाइनल सॉल्यूशन होगा, उसमें ये सॉल्ट और वाटर होगा, सिर्फ़। वीक कोई एसिड या वीकर वीक एसिड या C S C W H अगर प्रेजेंट होता सपोज़ तब फॉर एग्जांपल अगर आप इसमें ये टेन के बजाय ये एट भी हो जाता, तब ये एग्जॉस्ट हो जाता और फाइनल रिएक्शन में आपका two milli mole C S C C W H भी बन रह जाता। तो तब मैं कह सकता था कि ये बफर सॉल्यूशन बन गया, लेकिन इसमें क्योंकि ज़ीरो ज़ीरो हो गया और सिर्फ़ यही बचा तो आप क्या होगे, कोई बफर सॉल्यूशन नहीं बना। I hope guys आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। थोड़ी सी दिमाग लगाने वाली है, एक बार दो बार आप प्रैक्टिस कर लोगे ना तो आराम से आपका हो जाएगा। तो फ़िलहाल ये भी नहीं है। जो डी ऑप्शन देखें, डी ऑप्शन में भी यही सेम रिएक्शन है कि C S three C W H मिलाया, N A O H reaction करी, अगेन वही C S C C W N A बनेगा और एच टू ओ। इस बार इन्होंने कंसंट्रेशन चेंज कर दी, तो इसके नंबर ऑफ़ मोल्स कर लूँ, point one into hundred M L यानी टेन मिली मोल्स। इसमें क्या आ गया, point one into two hundred यानी ट्वेंटी मिली मोल्स, ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया। अब जब अब लिमिटिंग रिएजेंट कैसे निकालोगे, ten divide by one, twenty divide by one, ये टेन आ रहा है, ये ट्वेंटी आ रहा है, तो लिमिटिंग रिएजेंट ये हो गया। अगेन गाइज नहीं होगा, अभी समझाया था ना, अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट होता तब आपका आसान हो जाता। अब क्यों, देखिए ये टेन माइनस टेन पूरा एग्जॉस्ट हो जाएगा, ये ट्वेंटी माइनस टेन होगा और ये टेन और ये टेन होगा, ठीक है। अब क्या होगा, ये ज़ीरो, ये टेन, ये टेन और ये टेन, वाटर है तो अलग कर दिया, चलो कोई नहीं। अब ये क्या बना, स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड का स्ट्रॉन्ग बेस के साथ सॉल्ट, जो कि गलत है। हमेशा जब भी आपका सेपरेट में सॉल्ट हो, बेस होगा या एसिड होगा, ये वीकर होना चाहिए, तभी तो बनेगा गाइस। समझ में आया? आई होप गाइस आपको समझ में आ ही गया होगा। और वैसे दोबारा देखिएगा और समझ में आ जाएगा, बहुत बेसिक से रिलेटेड था। तो फिलहाल में करेक्ट आंसर बी है।